परम ज्ञान का ध्यान के सहारे बोध करना ही तथागत बुद्ध की शिक्षा है। इसलिए बुद्ध विशेष हैं। चाहे ज्ञान को कितना भी पढ़ लें, जब तक वह हमारे अंदर, हमारे व्यवहार में उपस्थित ना हो, तब तक हम उसके लाभ से वंचित रह जाते हैं। और यह अनापान सती और ध्यान का निरंतर अभ्यास ही हमें बोध कराता है और इसी से जागृत अवस्थाएँ प्राप्त होती हैं। तथागत बुद्ध के संदेशों का प्रभाव है कि जागरूक होकर विहरना। अभी तक देखा जाए तो सैद्धांतिक रूप में यह संपूर्ण मानव इतिहास की सर्वोत्तम अवस्थाएँ हैं, जिसे प्राप्त कर इसी मानव जीवन में सुख विहार संभव दिखलाई देता है। नौ ध्यान व इनकी अवस्थाओं को हमने सम्यक समाधि के खंड में समझा है और किस प्रकार यह अज्ञानता और अविद्या का नाश करता है और यह जीवन के भ्रम के आवरण में फंसकर तरसने को भी पहचानने में ध्यान सहायता करता है। इन्हीं विषयों के महत्व का ज़िक्र मध्यम निकाय के अनुपद सूत्र में होता है। एक समय बुद्ध सावस्थी में अनाथ पिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। वहाँ उन्होंने भिक्षुओं को संबोधित करते हुए सारिपुत्र को पंडित, विविध प्रकार से प्रज्ञा संपन्न और अर्धमास तक अनुपद धर्म विपश्यना करने वाला बतलाया। फिर उन्होंने यह भी बतलाया कि सारिपुत्र की अनुपद धर्म विपश्यना क्या होती है। इसके अंतर्गत सारिपुत्र प्रथम ध्यान को प्राप्त हो विहरते हैं। उस समय इसके प्रथम ध्यान के धर्म एक के पीछे एक व्यवस्थित होते हैं। ये धर्म इनकी जानकारी में उत्पन्न होते हैं, इनकी जानकारी में विद्यमान रहते हैं और इनकी जानकारी में लुप्त हो जाते हैं। वे इन धर्मों में आसक्त नहीं होते और प्रज्ञापूर्वक जानते हैं इससे आगे भी निस्सरण यानी निकलने का मार्ग है। तो यहाँ पर बुद्ध की ध्यान की विभिन्न अवस्थाओं को एक के पीछे एक व्यवस्थित होने को समझाते हैं कि किस प्रकार से एक के बाद ये ध्यान की अवस्थाएँ प्रकट होती हैं।
और आगे बुद्ध इन्हीं अवस्थाओं के बारे में इसी सूत्र में कहते हैं। फिर वे इसी प्रकार क्रमशः द्वितीय ध्यान, तृतीय ध्यान, चतुर्थ ध्यान, आकाशानन्त्यायतन, विज्ञानानन्त्यायतन तथा आकिंचन्यायतन को प्राप्त कर विहरते हैं। जब वे आकिंचन्यायतन का अतिक्रमण कर नैव संज्ञान संज्ञायतन की अवस्था को प्राप्त कर विहरते हैं और इसकी समपत्ति लाभ कर स्मृति सहित उठते हैं तो पहले के निरुद्ध हुए धर्मों को सम्यक प्रकार से देखते हैं। वे इन धर्मों में आसक्त नहीं होते हैं और प्रज्ञापूर्वक जानते हैं। इससे आगे भी निस्सरण यानी निकलने का मार्ग है। तो बुद्ध के समय ध्यान की आठ अवस्थाएँ विद्यमान थी, जिनका ज्ञान उन्हें आलार कालाम व उद्दक रामपुत्र से प्राप्त हुआ था। मगर बुद्ध ने अपने अनुभव से पाया कि इन आठों ध्यान से आश्रमों का पूर्णतया क्षय नहीं होता है। और फिर उन्हें नौवीं ध्यान की अवस्था, संज्ञा वेदयित निरोध की अवस्था, जो बुद्धत्व की प्राप्ति के दौरान हुई, जिसमें आश्रमों का पूर्णतया क्षय हो जाता है। और इसी के महत्व का वर्णन वे आयुष्मान सारिपुत्र के संदर्भ में आगे करते हैं। परंतु जब वे नैव संज्ञान संज्ञायतन का अतिक्रमण कर संज्ञा वेदयित निरोध की अवस्था को प्राप्त कर विहरते हैं, तब प्रज्ञा से देखकर उनके आश्रय पूर्णतया क्षीण हो जाते हैं। जब वे इसकी समपत्ति लाभ कर स्मृति सहित उठते हैं, तब पहले के निरुद्ध हुए धर्मों को सम्यक प्रकार से देखते हैं। वे इन धर्म में आसक्त नहीं होते और प्रज्ञा पूर्वक जान लेते हैं, इससे आगे निस्सरण निकलने का मार्ग नहीं है। अंत में बुद्ध ने कहा कि सारिपुत्र तथागत द्वारा प्रवर्तित अद्वितीय धर्म चक्र को सम्यक रूप से अनुप्रवर्तित कर रहे हैं। तो आश्रम, कामाश्रव, भवाश्रव और अविद्याश्रव से मुक्त हो। आसक्ति से मुक्ति ही संज्ञा वेदित निरोध की अवस्था में प्राप्त होती है और दुखों का क्षय होता है।
यह ध्यान की अवस्थाएँ और उनका नियमित अभ्यास कर उन्हें प्राप्त करना, इस प्रक्रिया में हर किसी का व्यक्तिगत अनुभव अलग हो सकता है। हो सकता हो कि किसी को सहज ही ध्यान की अवस्थाएँ प्राप्त हो जाएँ और किसी किसी को थोड़ा समय लगे, मगर लगातार निरंतर अभ्यास बनाए रख इसे पाया जा सकता है। और इन ध्यान की अवस्थाओं व विशेषताओं का वर्णन करते हुए बुद्ध संयुक्त निकाय के गंगा पेयाल वर्ग में कहते हैं, बुद्ध ने भिक्षुओं से कहा कि जैसे गंगा आदि नदियाँ पूर्व की ओर समुद्र की ओर बहती हैं, वैसे ही भिक्षु चार ध्यानों को भवित करते व बढ़ाते हुए निर्वाण की ओर अग्रसर होता है। ये चार ध्यान हैं। पहला, कामों को छोड़, अकुशल धर्मों को छोड़, सवितर्क सविचार और विवेक से उत्पन्न प्रीति सुख वाले प्रथम ध्यान को प्राप्त कर विहरना। दूसरा, वितर्क और विचार के शांत हो जाने से भीतरी प्रसाद व चित्त की एकाग्रता से युक्त, किंतु वितर्क और विचार से रहित समाधि से उत्पन्न प्रीति सुख वाले द्वितीय ध्यान को प्राप्त कर विहरना। तीसरा, प्रीति से विरक्त स्मृति और संप्रज्ञान के साथ उपेक्षा भाव से शरीर से ऐसे सुख की अनुभूति करना जिसके लिए आर्य कहते हैं उपेक्षक। स्मृतिमान सुख विहार करने वाला ऐसे तृतीय ध्यान को प्राप्त कर विहरना। और चौथा, सुख और दुख को छोड़ और सौमनस्य तथा दौर्मनस्य के पहले ही जाते रहने से न दुख न सुख वाले तथा स्मृति और उपेक्षा से परिशुद्ध चतुर्थ ध्यान को प्राप्त कर विहरना। तो यहाँ पर ध्यान की चार अवस्थाओं के बारे में स्पष्टीकरण दिया जाता है, जिसे हम पहले बनाए गए अष्टांगिक मार्ग के सम्यक समाधि के वीडियो में विस्तार से समझ सकते हैं कि किस प्रकार से अकुशल धर्म यानी हमारे ज्ञानेंद्रियों से उत्पन्न इच्छाएँ, विताका व विचारा, विचारों का मन में आना और लगातार उनकी निरंतरता बने रहना, प्रीति यानी उत्साह व पुलक रोमांच से युक्त, और उपेक्षा यानी समभाव। तो इन सभी विषयों की क्या क्या परिस्थिति हर ध्यान में होती है, इसी को हमने विस्तार से सम्यक समाधि के वीडियो में पहले ही समझा है। तो यहाँ पर ध्यान के संदर्भ में प्रथम ध्यान में दुख इंद्रिय समाप्त हो जाती है, द्वितीय ध्यान में सुख इंद्रिय और तृतीय ध्यान में दौमनस्य इंद्रिय और चतुर्थ ध्यान में सौमनस्य इंद्रिय का भी निरोध हो जाता है। और फिर इन्हीं चार ध्यानों के साथ साथ बुद्ध अन्य चार व ध्यान की नौवीं अवस्था के बारे में विस्तार से बतलाते हुए इन विषयों का फिर से स्पष्टीकरण संयुक्त निकाय के मोग्गलायन संयुक्त में किया जाता है। आयुष्मान महामोग्गलान ने भिक्षुओं को समझाया कि मैंने बुद्ध के निर्देशों के अनुरूप किस प्रकार समाधि का अभ्यास किया। काम और अकुशल धर्मों से हट, वितर्क और विचार वाले विवेक से उत्पन्न प्रीति, सुख वाले प्रथम ध्यान का, वितर्क और विचार के शांत हो जाने पर आध्यात्मिक संतुष्टि वाले चित्त की एकाग्रता वाले वितर्क और विचार से रहित समाधि से उत्पन्न प्रीति सुख वाले द्वितीय ध्यान का, प्रीति से विरक्त हो, उपेक्षावान हो, स्मृतिमान तथा संप्रज्ञानी बन, शरीर से ऐसे सुख का अनुभव करते हुए जिसे आर्यजन कहते हैं, उपेक्षावान, स्मृतिमान सुखपूर्वक विहार करने वाला ऐसे तृतीय ध्यान का। सुख और दुख प्रहीण हो जाने पर और सौमनस्य तथा दौर्मनस्य के पहले ही अस्त हो जाने पर उपेक्षा और स्मृति की परिशुद्धि वाले चतुर्थ ध्यान का। रूप संज्ञाओं का सर्वथा अतिक्रमण कर प्रतिघ संज्ञा के अस्त हो जाने से, नानत्व संज्ञा के मन में न लाने से आकाश अनंत है ऐसे आकाशानंत्यायतन का। आकाशानंत्यायतन का सर्वथा अतिक्रमण कर विज्ञान अनंत है ऐसे विज्ञानानंत्यायतन का। विज्ञानानंत्यायतन का सर्वथा अतिक्रमण कर कुछ भी नहीं है ऐसे आकिंचन्यायतन का। आकिंचन्यायतन का सर्वथा अतिक्रमण कर नैव संज्ञा न संज्ञायतन का।
सभी निमित्तों को मन में हटाकर अनिमित्त चेत समाधि का। तो चारों ध्यान के पश्चात क्रमशः आकाश अनन्त्यायतन विज्ञान अनन्त्यायतन अकिंचन्यायतन व नैव संज्ञान संज्ञायतन का। और नौवा ध्यान अनिमित्त चेत समाधि यानी संज्ञा वेदित निरोध की अवस्था को प्राप्त करना, जहाँ पर तो उपेक्षा भाव भी निरुद्ध हो जाता है। तो इस प्रकार उपेक्षा भाव का महत्व हमें सभी प्रधान विषयों में दिखाई देता है। हमें उपेक्षा का महत्व बोध्यंगों में भी प्रकट होता है और इसी का वर्णन संयुक्त निकाय के साकच्छ वर्ग में किया जाता है। बुद्ध ने स्वयं इन सारे प्रकरणों पर विस्तार से प्रकाश डाला। ऐसे ही चार ब्रह्म विहारों को लेकर यदि अन्य तैर्थिक परिव्राजक यह कहें कि हम भी अपने श्रावकों को वैसा ही धर्मोपदेश करते हैं जैसा कि श्रमण गौतम, तो उनसे पूछना चाहिए कि किस प्रकार भावना किए गए किस ब्रह्म विहार से चित्त की विमुक्ति के क्या परिणाम होते हैं। वे परिव्राजक इसे नहीं समझा पाएँगे। बुद्ध ने इस प्रकरण को भी स्पष्ट किया। उन्होंने संगरव ब्राह्मण के इस प्रश्न का भी अनेक उपमाएँ देते हुए समाधान किया कि कभी-कभी लंबे समय तक स्वाध्याय किए हुए मंत्र भी नहीं सूझते और कभी-कभी लंबे समय तक स्वाध्याय न किए हुए मंत्र भी झट सूझ जाते हैं। उन्होंने कहा कि चित्त के निवरणों द्वारा अभिभूत होने अथवा न होने से क्रमशः दो प्रकार की स्थितियाँ पैदा होती हैं। सात आवरण रहित बोध्यंगों को भवित करने और बढ़ाने से विद्या और विमुक्ति के फल का साक्षात्कार होता है। और बुद्ध आगे कहते हैं, यह सुनकर वह ब्राह्मण आश्चर्यचकित एवं भाव विभोर हो बुद्ध की शरण चला गया और धर्म तथा भिक्षु संघ की भी। बुद्ध ने राजकुमार अभय को भी स्पष्ट किया कि परम ज्ञान का अदर्शन अथवा दर्शन सकारण होता है, अकारण नहीं। इस संदर्भ में उन्होंने उसे पाँच निवरणों और सात बोध्यंगों की जानकारी दी। तो सात बोध्यंगों का भवित होना, और ये सात बोध्यंग हैं। पहला स्मृति, दूसरा धर्म विचय, तीसरा वीर्य, चौथा प्रीति, पांचवा प्रशब्द, छठा समाधि और सातवां उपेक्षा।
तो उपेक्षा के महत्व को सात जागरूकता की अवस्थाओं या बोध्यंगों में समझा जा सकता है। तो इसी उपेक्षा को बोध्यंग के नज़रिए से फिर से समझेंगे।